हेलो फ्रेंड्स मैं संजर आप सब का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ और आज हम लोग इस लेक्चर में लेक्चर 6 में देखेंगे क्लास फिप्त की मैथमेटिक जिसमें गड़ित हम लोग सीखेंगे और ये परिच्छा धर इस्पेसल जीत बैच है जिसमें हम लोग क्रैस कोर्स आपके लिए फिरी करा रहे हैं ठीक है और ये चैप्टर टू हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर बना लेडी खतम कर चुके हैं और ये चैप्टर टू का सेकंड बी पार्ट है ठीक है ओके और आप देख रहे हैं अभी आठ बजे है ना लाइग ये हिंदी इंग्लिस दोनों मीडम के लिए है ठीक है तो चलिए खैर हम पार्ट बी की बात करते हैं आज हम लोग अबजेक्टिव करेंगे कर हम लोगोंने तो पर देंगे ठीक है तो चलिए खैर आप छोड़ा से दे अबहां धरा क्या होता है क्या नहीं मुदुचा इसे पहला नंबर दीया गया है या पास पहला ठीक है तो पहले का मतलब है कि आप इसको पहले ध्यान से पढ़ा करेंगे क्या कह रहा क्या नहीं कह रहा ठीक है जैसे लिखा है इन आ एंगल होते हैं जैसे ए बी सी ये तीन एंगल हो गए हमारे ये देखो तीन एंगल होते हैं तो माल लो इसने कहा समव डो योक्सा है यानी कि इन दोनों को मिला कर और और या मिला कर 00 को हंड ה है और सी को हमने बताया था एक सी ब़ो whats होता है कि यदि हम तीनों एंगल को प्लस कर दें एंगल B, एंगल C और एंगल A सभी को हम प्लस कर दें तो टोटल होता है इसका 180 होता है क्या होता है 180 हो तभी को आज सो यहां पर एंगल A की और B की दोनों की वैलू कितनी दी गई 100 दोनों को plus करने पर हमको c नहीं पता है सही है ना तो बिलकुल हम इसको रखे रहेंगे यहाँ पर और उसके बाद हमको angle c चाहिए तो 100 को transfer कर देंगे इधर बच्छा अंतर कर देंगे तो इधर ये plus में इधर जाएगा तो minus हो जाएगा 80 हो चुका है 80 ठीक है तो इसमें देख लो 80 कहां है यह आपका a नमबर पे है कहां है a नमबर पे 80 दिया गया है a नमबर पे 80 समझ गया है तो यह a नमबर आपका option हो जाएगा खेर आपको समझ में आ गया होगा मैंने कैसे बताया ठीक चले खेर हम चलते हैं second question में इसको आप note कर लेंगे ठीक है चलिए देखते हैं जैसे second में दिया गया है घड़ी की सुईयों के 20 समकॉन बनते दिखाई देता है कब आपको दिखाई देता है समकॉन मतलब right angle right angle are formed between the hand of a clock घड़ी में घड़ी हम लोग चलो बना लेते भई ये घड़ी होता है सबसे उपर 12 होता है नेचे 6 इधर 3 होता है इधर 9 इन ही में आपको 90 जादा तर देखनों को मिलता है ठीक है 90 कब कम मिलता है ये हमने घड़ी में कभी देखा 90 का मतलब होता है जो angle सीधा ऐसे हो ये होता है 90 का ऐसी कब बनेगा भई ठीक है correct कह रहा है इसमें 2 o'clock दे रहा 3 o'clock 12 o'clock 5 o'clock यानि कि 2 बज़े 3 बज़े 12 बज़े 5 बज़े आपको पता है जब बज़ता है कोई भी fix time तो एक जो सोई होती है काटा इसका वो होता है 12 पे 3 कितना होता है 12 पे होता है तब आपको इसमें चेक करना है काउन सा होता है तो दूसरा हमको काटा रखना है किस पे जिस पे बज़ेगा और इस तरह दिखना चाहिए तो अगर हम 3 पे करते हैं तो 3 पे तो 90 बन रहा बिल्कुल अगर इसी को हम 6 पे करेंगे तो यह तो जादा हो जाएगा अच्छा 9 पे करेंगे तब भी बज़ जाएगा भई तो 9 और 3 दो हो रहे हैं दो में आपके राइट अंगल बज़ जाते हैं सही है ना फिक्स कह रहा है फिक्स अगर इसमें मिनट उनट नहीं है तो मिनट यानी 0 यानी 12 पे करेंगे तो मिनट वाली तो 0 हो जाएगे गंटे वाली को मावर वाली को 3 या 9 पे करेंगे तो आपके 90 अंगल हो चाहे 90 अंगल इधर घूमा हो चाहे 90 अंगल इधर घूमा हो पर यहाँ पर option में कौन है B number कौन है भई B number आपका आशन सही हो जाएगा B number ठीक है 3 o'clock कौन सो जाएगा 3 o'clock 3 बजे समझ गए चलते खेर हम लोग आगे चलते हैं देखेंगे हम लोग 3rd number क्या कह रहा क्या आप अनुमान लगा सकते समकोन कोन का 1 बटा 3 भाग कितने डिगरी होता यानि can you guess the measure of 1 upon 3 of a straight angle तो कह रहा क्या आप अनुमान लगा सकते हैं guess लगा सकते हैं तो हम लोग अनुमान क्या solve ही कर लेते हैं तो यहाँ पर can you measure 1 upon 3 right angle right angle कितने को होता है 90 को होता और कह रहा इसका इसका कह रहा 1 upon 3 off का मतलब का होता है क्या होता है हिंदिम क्या बोलेंगे का 1 upon 3 तो इनका दोनों का means होता off या का का multiply क्या होता है multiply तेहां पर हम कर देंगे multiply one third पूछ रहा देखो यह cut रहा है क्या हो रहा है यहाँ पास cut रहा 30 आजाएगा ठीक है तो इसका अंसार 30 होगा जिससे नहीं बनता तो कुछ इस प्रकार करेगा 90 बन जाए 90 कर लेगा अब अपान 3 अब 3 का इसमें क्या करेगा 30 से डिवाइड कर देगा 90 में ठीक है तो 339 अब यह हो गए 0 0 आया तो 30 0 हो गया ठीक तो 30 आ गया लेकिन इसको ऐसे कट करने के बाद आपको 30 लिखना ही है ठीक है इस तरह न दिखा देना यह रफ वर्क है ठीक है बिलकुल तो उसको नहीं दिखा देना इसी तरह करना पड़ हो ठीक है तो चलो खर देख लेते हैं कहां है 30 30 है बी नमबर में किसमें है बी नमबर में 30 दिया गया तो यहीं आपका आंसर हो जाएगा ठीक है चलो खर अगर समझ में आ गया हो ताब डन कर देंगे कमेंट बॉक्स में डन लिख देंगे लाइब पर ही हम देख लेंगे उ होता है 90 होता समझ गए ini बहुत बड़ी बात नहीं Самë नंबर क्या कहती है देख लेते हैं स्टेक के कोने पर बनने वाला कोंड होता है स्टेक कोण पर एंगल आप अज इन पर एंट कन के बनता है जैस के इंट समकोड के बराबर किसके समकोड के बराबर राइट अंगल के सेम बराबर बनेगा ठीक है बिलकुल 1990 का हमने कल बताया था है 1990 का बन जाता है समझ गए यस तो इस चीज़े आपको इसलिए बेसिक बताई गई थी चलो 6 नंबर देख लेते हैं हम लोग 6 नंबर क्या दिस समकोंड से कम वाली आकरित होती है समकोंड से कम हैना सेफ मेजर लेस देन राइट अंगल राइट अंगल से कम होगी राइट अंगल आप जानते हैं ऐसे होता सीधा होता जब इससे कम करेंगे तो थोड़ा और पास आ जाएगा ये कम होगा पास होगा तो कुछ ऐसे दिख रहा होगा ठीक है याने की कम दिख रहा होगा सीधा सीधा नहीं दिखेगा तो ऐसा देखो यह तो ज्यादा दिख रहा 90 का देखो करेंगे इतना होगा ज्यादा है यह भी देखो ज्यादा 90 का ऐसे करेंगे तो 90 का होगा देखो ज्यादा यह थोड़ा कम लग रहा यह भी ज्यादा है तो यह सी नंबर सही लग रहा है ठीक है सी नमबर आपका हो जाएगा किलियर है तायूब के आपको सारे समझ में आ गए होंगे चलिए खेर हम लोग आगे चलते हैं अबजेक्ट्टों में सेवन नमबर पर यह आपका सेवन नमबर ऐसी आकरिक जिन में मिले छोरे छोरे के मद्ध है अंतर यल अच्छर की भुजाओं के बीच अंतर से कम हो ऐसी कोण क्या कहते है यल से कम हो क्या कहता है यल से कम हो तो यल से कम हो मतलब यल कहने का मतलब यल देखो बन गया तो यल कैसा बनता है 90 का कितने का 90 है 90 से कम होने का मतलब हो था हमने आपको कल बताया था acute angle क्या बताया था acute angle यानि noon cone हम ने कल बताया था आपको सिखाया था जो 90 से कम होते हैं ठी ये हो जाएगा आपका a number स्वरी इसमें लग गया ये ए नमर acute angle ये हो जाएगा clear है क्यों हजाएगा acute angle हो जाएगा clear है यहस तो इसमें हो जाएगा noon cone समझ गया यास चलो एर्थ नमबर दीख लेते हैं हम लोग क्या करा समकोंड के बरावर वाली आक्रित है समकोंड यानि कि 90 किसमें बना इस तरह की चितर कैसा कहा बना हुआ देखो इसमें बना हुआ है समकोंट के बरावर वाली इम आकरित है इसमें भी 90 दिख रहा भई ये दो 90 नहीं दिख रहे हैं यहाँ पर दो 90 दिख रहा भई ये भी सीधा सीधा लग रहा यहाँ पर तो दो 90 90 में अच्छा ये ये इसमें दिख रहा इस वाले में देखोगे तो थोड़ा ये कम लग रहा ह थोड़ा हलका यहां देखो जब किसका गर 90 बनाओगे यहां से जाएगा लेकिन इसमें पूरा पूरा लग रहा है तो वह इस वाले में इसमें थोड़ा बड़ा दिया हिंदी वाले में तो यह गलत है ठीक है आप दोनों पर देख लेना यह वाला सही है ए नमबर क्या सही है यह नंबर आपका सई हो जाएगा ठीक है चलो नाइन्थ नंबर देखते हैं हम दो समकोड से अधिक वाली माप समकोड से अधिक मतलब इससे अधिक एक तो ऐसी रहेगा जब ऐसे के बजाएगा इधर इत्ता जादा हो जाए तो देख लो भाई कहां इत्ता जादा यह देखो कि सब छोटे-छोटे हैं बी नंबर आपका ज्यादा है समझ गए और जो राइट एंगल से ज्यादा होगा समकोंड से वो क्या कहला है कि अधिक कोड कहलाएगा ठीक है तो खेर हमने इनको भी देख लिया आपको ठीक है ध्यान सब सुनोंगे आपको सारा समझ में आएगा यह यह आउसर सीट है आप यहान से मैचिंग कर सकते हैं चलो फिलिद देख लेते हैं यह यह अकृत भूजाओं वाली बंदा कि तनी इसमें भूजाएं बहिं कितने साइड़े हैं साइड गिनना आपको हम बता देते हैं चलो इस साइड गिन पाते हो आप लोग के नहीं गिन हो चलो फिर भी हम आपको बता देते हैं देखो यहां पे जैसे भुजाय हम गिनेंगे तो एक यह हुआ दो तीन तीन इसमें हैं चार पांच छे भुजाय हैं इसमें शिकी साइड इसमें थार्ड नमबर पे थार्ड क्या है अंग्रेजी वड़माला के यक्स में समकौर से कम है कि नहीं है तो यक्स देख लेते हैं यक्स में बिल्कुल एक ये कम है और ये ज्यादा है इधर की ज्यादा है भई तो ये क्या है भई अंग्रेजी वड़माला के अच्छर यक्स में सम्कॉंड से कम हैं देख रहे हो आप यर्ग से जब देखेंगें और ये दोनों ज्यादा हैं ठीक है तो दो कम हैं कितने कम हैं दो एंगल ऐसे हैं जो की कम हैं एंगल साल लेस दैन राइट एंगल ठीक है फोर्थ नंबर हाफ आफ राइट एंगल एज हाफ आफ राइट एंगल एज समकोण का आधा भाग समकोण यह नहीं 90 90 का हाफ का मतलब होता फिप्ट देखो दिया है The hands of a clock also from a different measure खड़ी की सुईया भी भिन्द भिन्द मापके बनाती है क्या बनाती है अंगल बनाती है कौण बनाती है भई हिंदी में कौण कहेंगे इसमें क्या कहेंगे एंगल कहेंगे या एंगल कह सकते हो ठीक है एंगल कहते हैं आचा six number क्या कह रहा है zero map के कonly को क्या को देखे यहाँ पूछ लिया वहाँ दिया नहीं था कल पर इसमें आप से पूछ लिया ऐसी बताया था an angle that major zero is called क्या कहते था था यह नोario angle क्या कहा था मने象 measurement यन 46 यह यह 0 circle they are in one ara full circle एक कूल चक्र करने परिकरमा में होते हैं कितने अंस होते हैं डिगरी हमने काल कहा था ना जब complete angle हो जाता है वो 360 पूरा घूम जाता है क्या घूम जाता है 360 तो 360 डिगरी होता है पूरा एक circle बनने में यानि कि complete angle बनने हैं जब complete जब बनाया थे तो कैसे बना था ऐसे बना था है ना बिल्कुल तो वही चीजे यहां कह रहा है आयोप के आपको यह भी समझ में आगा यह इसका आंसर है आप यहां से देख सकते हैं ठीक हैं बिल्कुल मैच करके फिल कर सकते हैं माले जी कोई बाई में स्टेक गलत हुआ तो आप सही कर लेना तो हमने कोशिस की सब्सक्राइब करने रख से प्रोडक्टर क्लियर हैं यास तो आयोप के आपको मजाया होगा और आगर आप आपको अच्छा लग रहा ता आप कमेंट कर दें कमेंट करके हमें बताएं कैसा लगा आपको कमेंट कर नहीं ना भूले लाइक भी खर दें नए हैं तो कर दे पुराने हैं तो कोई बात नहीं पढ़ते रहें ठीक हैं और दोस्तों तक भी शेर कर सकते हैं तो चली खायर मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए इतना ही बाई बाई एन टेक केर